हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। मैं पहले हमेशा से कहता आया हूं कि ना दोस्ती में ना प्यार में, ना दोस्ती में ना प्यार में, जो मजा है Karachi Kings की हार में। और आज हमने जिंक्स कर दिया। हालांकि पहले जिस तरीके से Karachi Kings की टीम जो है गेंदबाजी की और क्वेटा के शुरुआती के जितने बल्लेबाज थे उन्हें आउट किया, मुझे लग नहीं रहा था कि आज जो है Quetta Gladiators की टीम जो है मुकाबला जीतने वाली है। लेकिन इसके बाद मैंने जिंक्स कर दिया, मैंने ट्विटर पर जाके ये ट्वीट कर दिया कि आप Quetta Gladiators के खिलाफ मुकाबला खेलो, आपको दो पॉइंट बड़ी आसानी से मिल जाएगी। और उसके बाद जो मार्टिन गप्टिल को जो भूत सवार हुआ है, लग रहा है उन्होंने मेरा ट्वीट का कुछ तो असर हुआ होगा। मार्टिन गप्टिल ने जो मारा है और वो जेम्स फुलर का जो ओवर था चौबीस रन वाला, वही मैच डिसाइडिंग हुआ। भाई साहब ये सौ के स्ट्राइक रेट पर बल्लेबाजी कर रहा था, मेरे ट्वीट करने के बाद इस बंदे ने एक सौ सत्तर की स्पीड से जो ट्रेन पकड़ी, उसके बाद तो रुकने का नाम ही नहीं लिया, नहीं लिया। और उसके बाद सरफराज अहमद की भी तारीफ करनी पड़ेगी, हमेशा उन्होंने सिंगल निकाल निकाल के दिया है और Karachi Kings को जो है हार का सामना करना पड़ा है। तो ये बिल्कुल वैसा है कि हम तो डूबेंगे सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। तो Quetta Gladiators की टीम जो है ऑलरेडी प्लेऑफ की रेस से बाहर हो गई है, बाहर हो गई है Quetta Gladiators की टीम। लेकिन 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 ट्विस्ट अब ये हो गया है कि इनके भी चार पॉइंट है, Karachi Kings के भी चार पॉइंट है और Peshawar Zalmi ने अभी तक सिर्फ छह मुकाबले खेले हैं। और Peshawar Zalmi के टोटल कितने पॉइंट्स है एक बार मैं ये भी आपको बता देता हूँ। Peshawar Zalmi के टोटल है छह पॉइंट्स। तो जो है ना आज हेल्प कर दिया है सैफी भाई ने, हेल्प कर दिया है Babar Azam को कि ये मुकाबला इन्होंने Karachi Kings को हराया है। आपको बता दें कि क्वेटा ने अभी तक आठ मुकाबले खेले हैं, दो में जीत मिली है, छह मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है, चार पॉइंट्स है। Karachi Kings ने नौ खेले, सिर्फ एक मैच और है इनके पास बाकी, क्योंकि Karachi Kings अब क्वालिफाई किसी भी हाल में नहीं कर पाएगा, वो बहुत मुश्किल हो जाएगा। फिर वो अगर मगर वाला सिचुएशन, यहाँ से चारों मैच अगर Peshawar Zalmi हार जाए तो फिर चार पॉइंट पे ऐसा वैसा बहुत होगा। लेकिन एक जीत Peshawar Zalmi को जो है ना लगभग में सुनिश्चित कर देगा प्लेऑफ की रेस में। मैंने तो वैसे पहले बोल रखा है कि दस मुकाबले, टोटल दस मुकाबले खेले जाना है, Peshawar Zalmi को टोटल चार मुकाबले और बाकी है, उसमें से दो जीत लो और आप जो है प्लेऑफ की रेस में पहुंच जाओगे। लेकिन Karachi Kings के साथ आज किया हुआ टोटल त्राहिमाम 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 हुआ आज, क्योंकि Karachi Kings एक जीता हुआ मुकाबला हारा है। और इस सीजन हमने देखा है कि Karachi Kings ऐसे कई मुकाबले जो है इन्होंने हारे हैं जहां पे ये लगभग में टीम जीत चुकी थी, उसके बाद अंत के समय में प्रेशर को झेल नहीं पाया या फिर कुछ ऐसा हो गया वैसा हो गया, जिसकी वजह से जो है टीम को हार का सामना करना पड़ा है। तो एक बार फिर से आप लोग बोलिए, जो ना दोस्ती में ना प्यार में, जो मजा है Karachi Kings की हार में। Karachi Kings को ना उसकी किए की सजा मिली है, उसकी किए की सजा मिली है। आमिर फिक्सर का जो है आज सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है, बहुत जबरदस्त वाला सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है, क्योंकि इन तमाम लोगों ने, इन तमाम लोगों ने जो है Babar Azam के खिलाफ साजिश रचा था और आज वही देखने को मिला है। कहते हैं ना वो, वो कहावत है ना कि karma is a bitch, karma is a bitch, तो वो कर्मा is a बिच का जो है ना पूरा का पूरा उदाहरण जो है ना आपको यहीं पे देखने को मिलेगा। Karachi Kings को जबरदस्त तरीके से धोया है, चार विकेट आया है कराची, Quetta Gladiators ने चार विकेटों से हराया है Karachi Kings को। एक रन बनाया था Karachi Kings ने, एक सौ पैंसठ रन का फुद्दू टारगेट था, क्योंकि ऐसी पिच पर, ऐसी बाउंड्रीज पर अगर आप इतने कम टोटल दे रहे हैं तो भैया लानत है आपकी बल्लेबाजी। और क्या बोला था, क्या बोला था कि हमारे पास जो है इतने सारे मैच विनर है कि Babar Azam की हमें याद नहीं आएगी। तो Babar Azam की भैया आपको हर सीजन याद आएगी। अब आपको पता चलेगा कि Babar Azam आपकी टीम के लिए दरअसल में थे क्या, हमेशा आपको याद आएगी। हमें तो लगा था कि बहुत ही ज़्यादा ये फुद्दू मैच होने वाला है और कोई मतलब ही नहीं निकलता। भैया इस मैच का मतलब निकला है, मतलब ये निकला है कि Karachi Kings जो है ना अब लगभग में रेस से बाहर हो चुकी है। Karachi Kings out of playoff race. अब Babar Azam को सिर्फ एक मैच जीतने की दरकार है भैया, अगले चार मुकाबलों में एक मैच आप जीत लो, आप क्वालिफाई कर लो। मार्टिन गप्टिल ने बहुत जबरदस्त पेला है, धोया है जबरदस्त तरीके से और कोई सानी नहीं है। आपको बता दें कि अभी तक में जो है ना टोटल Quetta Gladiators ने दो मुकाबले जीते हैं और दोनों ही मुकाबले किसने जिताया है तो मार्टिन गप्टिल ने जिताया है। तो जो कहते हैं ना ओवरसीज आपने रिप्लेसमेंट जो चुना है ना वो खोटा सिक्का आपका काम कर गया भैया। देख लो क्या है ना कि छप्पन बॉल पे छियासी रन की पारी खेली है, एक सौ चौवन का स्ट्राइक रेट है, नौ चौके और चार छक्के जो है मार्टिन गप्टिल ने आज लगाए, एक सौ अड़सठ रन बनाया और आखिरी गेंद पर मुकाबला जीत लिया। सैफी भाई ने भी आज कमाल की इनिंग्स खेली है। अब आपको बता दें इन्होंने अच्छी खासी पार्टनरशिप की है, पच्चीस गेंदों में उनतीस रन की पारी खेली, सिर्फ एक चौका लगाया। लेकिन सबसे बड़ी बात ये रही सैफी भाई का कि वो स्ट्राइक रोटेट करते रहे और लगातार मौके देते रहे मार्टिन गप्टिल को, क्योंकि उन्हें पता था कि मार्टिन गप्टिल अगर आज खेलेगा तो आज वो लय में है पूरी तरह से और वो धोए तरीके से। तो एक कप्तान यही होता है। और ये भी मत भूलेगा मार्टिन गप्टिल को उन्होंने अपना विकेट सेक्रीफाइस कर दिया, रन आउट खुद होकर गए, क्योंकि उन्हें पता था, वो भी आखिरी ओवर में पता था कि मार्टिन गप्टिल रहेगा तो हम लोगों को मैच जिता देगा। तो सरफराज अहमद, पहली बात तो ये कि फिंगर इंजरी थी, उनके उनको चोट लगी थी, मैदान से बाहर गए, फिर भी बल्लेबाजी करने के लिए आए। भाई जो है ना गजब है। मोहम्मद अरशद बोल रहे सस्ता पत्रकार भोसड़ी के इधर सुन ले, तुझसे नहीं मिला चूती है तो अब गाली देने औकात पे उतर आयो ना अरशद चूतिया। हाँ लुड़ू गाली दे पे उतर आयो चूतिया। यही नोएडा में किसी दिन मिल गया ना, जो पेलूंगा ना, हड्डी काम नहीं बचेगा तेरा, हड्डी तक नहीं बचेगा चूतिया। नोएडा में अब कभी मिल गया।